हलो गाईज आपका फिर से एक बार हमारे निव वीडियो में आपका विलकम है आई होप कि आप सब बढ़िया से होंगे तो आज मैं खास करके बकरियों के बारे में आज बात करने वाला हूं उससे पहले थोड़ा सा फार्म के बारे में जान लेते हैं कैसा रहा आज का फार्म तो यहां पर आप chuckling अब को आज हमने धोया भी है जो Leoni अब है यह वाली बच्छडी इसको भी हमने धोया है और को बा uppyuba दुला है अब थोड़ा से साप सुत्रा रहा रहा है भी कैंत और अब यहां पर जो हमारी राणी बच्छडी है इसको हमने सेल करने के लिए रखा है रानी बचली जो हमारे पास है यह भी कुछ दिनों में सेल हो जागा जब इसका रेट मिल जाता है तो इसको भी हम लोग सेल कर देंगे क्योंकि यह कंसीब भी नहीं कर रही है अभी मैंने इसको खुद से एक बार हमने धुलया भी किया है इसको देख अजली की बच्चा थी बच्चिया उसको भी हमने सेल कर दिया मात्र साह 24,000 रुपे में दाम बढ़िया मिला इसके वजह से हमने बेच दिया इस बच्चडी के बात कर लेते हैं तो इसका थन में दूद आ गया है और यह बैठी थी तो आज इसका दूद भी निकल रहा था था थोड़ा सा मुझे ऐसा लग रहा कि यह दिक्कत कर सकते है जो थन बाट बनना चाहिए वह शायद नहीं बन पाएगा ऐसा मुझे लग रह रहा है बधिया करन करने का वह भी मैं दिखाऊंगा और पूरी बकरी के पारे में जनकारी दूँगा चलिए वीडियो करते हैं स्टार्ट तो यहां पर आप लोग देख सकते हैं कि हमारा बकरी जो है चरने के लिए खुल चुका है और यहां पर कुछ आपको राजिस्थान काई बकरा बकरी भी दीख रहा होगा जो आपको हमने सौट वीडियो में पहले कुछ दिन पहले भी डाला था और अभी कुछ बचा हुआ है जो हमारे पास मेल फे मेल अभी दोनों में है कि यहां पर जो आप पठिया देख पा रहे हैं यह प्रेग्नेंट हो चुकी है यह भर गिया है ब्रीडर से तो यह आप देख सकते हैं कि यह काफी खुबसूरत खुबसूरत बचाया हुआ है जो अभी कुछ दस पिस सम्थिंग बचा हुआ है तो यहां पर हमारा अपना जो गिरीन लगा हुआ था उसमें आ गई है चरने के लिए इसका जुताई होने वाला है इसके वज़े से इधर आ गई है तो कोई दिक्कत नहीं है और यहां पर जो आप देख पा रहे हैं यह देखें राजिस्तानी गोट यह ब्रीडर लाइक काफी बढ़िया है काफी शांदार यह बक्रा होगा यहां पर और एक फीमेल है यहां पर यह फीमेल है और बाकी बक्री जो हमारा क्रोस ब्रीट का जो बच्चा है जो वहां पर आपको देखने के मिलना ओभी प्रेगणेंट है और बाकि चुका है और एसा बढ़ियों है जो फिलहाल बच्चा देने वाली है एक कल बच्चा दिया जो आगी वीडियो जो देखा हूं जाए इस मंथ बकरियों से जो हमारा इंकम है क्रеं बिजनस के तौर पेर भर रखा गया है कुछ यह कमाई हो जाता है हर मंत में वहाँ हो आफ़ार के तौर प्रूस प्रॉस्स ब्री Gesicht केुट विजका हमारे जो वाइट हमारे इस वहीं आये होगा तो वह क्ला कोश्ट में विका भी सम्थिंग मैं आपको बता दूं तो 5000 रुपय में विका है कुछ दो तीन चार रह गया जो घर के लिए हम लोग पाल रहें खसी तयार करेंगे और एक पठिया वाइट में रह गया है जो काफी दूर में है थोड़ा सा जूम करके मैं आपको दिखाऊ यह खरता है हमारा अभी जो बरसात चल रहाती जब तक खेट में धान का फसल नहीं होता है जब तक हमारा चराइब रहेगा फिर हम लोग बहेंसा पिलेंगे चार महीनेतख का लुदेंग उसके आठ महीना जो है सम्तिंग खुला चरता है जिससे हम लोग काफी कोस्ट कम खर्च में अच्छा मुनाफ़ा देता है तो इस तरह हम लोग बकरी मैनेज करके रख रहे हैं तो अब हम लोग मशीन के बारे में आपको चनकारी देते हैं कि कौन सा मशीन हमने किस तरह मंगवाया है छलें आपको बताते है ने वाईट बरीडर का बच्चा है यह दोनों क्रॉसस ब्रीडर है बच्चा आया है जो डा आपको ईड़ देखने के लिए मिल रहा है और ये मेल है ऐसकी माय यह है अभ बाप यह कि हमने जो मशीन मंगवाया है यहां पर देख सकते हैं सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स यह देखें यह पूरा मशीन है इसको इस तरह करके करना है कि यही रबड है इस रबड को इसमें पहना देना है इस तरह करके इसको हमने पहना दिया और यसको ऐसे जा अपने से यह जो है कि ये पूरा पहला लेना है कि यह इतना फैल गया और इसी में अंडूल तो इसमें चला जाएगा, जो हम को खसी बनाना है, उसको हम इसके अंदर पहना के और इसको जाके उपर, थोड़ा सा उपर का हिस्सा छोड़के, ताकि उपर का जो इसकीन होता है वो दबे नहीं और नीचे से भी छोड़ कर थोड़ा सा बीच में जो है इसको जाकर पहुंचा कर ऐसे छोड़ देना है और इस रबबड को लगभग वन वीक छोड़ देना है उसके बाद इस रबबड को कट कर देना है उसके बाद छोड़ उसका σपेक्ट्र तो उससे दिक्कत यह आता है कि पहसाब वगरा करने में दिक्कत होने लगता या इसलोट जो निकलता है उससे थोड़ा उसका एनरजी ल also होगता है इसके वजह से यह Marias भिखीन हमने मगवाए ताकि कि स्थी तरह ना हो इससे तो जो उसका रोकता है कंट्रल कर रखता है तो छोड़ा उसा दिक्कत महसुस होता है उसके बाद अपका फिर किसी तो कोई दिक्कत होने। यह यह कोई बिखात होना ने आपकी तो आज के लिए इतना ही मिलता हूं फिर किसी नेक्स वीडियो में वीडियो बढ़िया लगा हो तो लाइक से जरू कर दें थैंक यू